Hello viewers, welcome to you all in my YouTube channel Dharma Education. आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे boiling point elevation के बारे में। सो boiling point elevation को पढ़ने से पहले जान लेते हैं कि boiling point क्या होता है। सो, स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर boiling point से। सो boiling point क्या होता है? हमारे पास एक मान लीजिए कंटेनर है, इस कंटेनर के अंदर हमने लिक्विड फिल किया, ठीक है, इसके अंदर हमने लिक्विड फिल किया। अब हमने इसे हीट प्रोवाइड करी। यहाँ पे से हीट जब हम इसे प्रोवाइड करते हैं तो इसका जो टेम्परेचर होता है वो क्या होता है, हमारा इंक्रीज होता है। जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो यहाँ पे क्या होगी, हमारी वेपर फॉर्म होना स्टार्ट होगा। यहाँ पे वेपर बनेगी हमारी। इसके सरफेस में क्या होता है, हमारा प्रेशर लगता है। हमें पता है हमारे एटमॉस्फेयर में एक प्रेशर होता है जिसे कि हम क्या कहते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहते हैं। ओके, यहाँ पे क्या हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। अब यहाँ पे जो वेपर फॉर्म हुई है, इस वेपर के थ्रू एक प्रेशर लगेगा जिसे हम वेपर प्रेशर कहते हैं। ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, वेपर प्रेशर कहते हैं। ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो क्या है हमारा ज़्यादा है as compare to vapour pressure के। तो ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ये क्या करता है, इस वेपर प्रेशर को प्रेस करता है, जिससे कि ये क्या करता है, हमारा जो वेपर है वो हमारी यहाँ से आउट नहीं हो पाती है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से। जैसे जैसे हमारा वेपर प्रेशर इंक्रीज होने लगता है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है, जब हमारा वेपर प्रेशर बढ़ने लगता है और एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है या फिर इससे ज़्यादा हो जाता है, तो हमारी जो वेपर है वो क्या आउट होने लग जाएगी एटमॉस्फेयर में। ओके, इसी को हम क्या कहते हैं, boiling point कहते हैं। जहाँ पे हमारा वेपर प्रेशर जो होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता है, उसी को हम क्या कहते हैं, boiling point कहते हैं। और यहाँ पे क्या हो जाती है, हमारी लिक्विड की बॉइलिंग स्टार्ट हो जाती है। सो boiling point क्या है? The boiling point of a substance is the temperature at which the vapour pressure of a liquid equal to the pressure surrounding the liquid and the liquid change into a vapour. उसी को हम क्या कहते हैं, वेपर प्रेशर कहते हैं। या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो हमारे क्या हो जाए, इक्वल हो जाए वेपर प्रेशर के, उसी को हम क्या कहते हैं, boiling point कहते हैं। ओके, now अब हम बात करते हैं boiling point elevation की। Boiling point elevation क्या होता है? हमारे पास हमें पता है कि अलग-अलग सॉल्यूशन का जो अलग-अलग लिक्विड्स होते हैं उनका जो boiling point होता है वो क्या होता है, डिफरेंट होता है। मान लीजिए अगर हम boiling point ऑफ वाटर की बात करें तो वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। अगर हम किसी सॉल्यूशन की बात करें तो उसकी कंसंट्रेशन इंक्रीज होने की वजह से उसका जो boiling point होगा वो भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। सो होता क्या है, मान लीजिए हमने एक प्योर वाटर इसके अंदर लिया, हमारे पास एक कंटेनर है, इसमें हमने प्योर वाटर लिया, ठीक है, इसके अंदर हमारा प्योर वाटर है, इसे जब हम हीट देते हैं तो ये क्या हो जाएगा हमारा, हीट देने के बाद 100 डिग्री सेल्सियस पे वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, अब सेम हमने पहले प्योर लिक्विड का यहाँ पे कंटेनर है हमारे पास, इसके अंदर हमने प्योर लिक्विड लिया और इस लिक्विड के अंदर हमने क्या किया, कुछ सॉलिड पार्टिकल्स यानी कि सॉल्यूट इसके अंदर हमने डाल दिए, जिसकी वजह से क्या होगा, इसकी जो कंसंट्रेशन होगी वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। और अब जब हम इसको हीट प्रोवाइड करते हैं तो होगा क्या, as compare to pure water इसे हीट होने में ज़्यादा टाइम लगेगा, इसका टेम्परेचर यानी कि इसका जो boiling point है वो क्या हो जाएगा हमारा, ज़्यादा होगा। और ये जब हमारा जो वेपर में जो हमारा वेपर है, जब वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट होगा तो as compare to pure water इसका जो टेम्परेचर होगा, boiling point जो होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। यानी अगर ये हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे वेपर फॉर्म कर रहा है तो यहाँ पे ये मान लीजिए वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस पे वेपर फॉर्म करेगा या फिर one hundred twenty degree Celsius पे वेपर फॉर्म करेगा। ये डिपेंड करता है कि इसकी कंसंट्रेशन क्या है। और मान यहाँ पे ये जो टेम्प जो boiling point है प्योर वाटर का, उसे हम ले लेते हैं टी बी, ठीक है, टी बी। और boiling point ऑफ सॉल्यूशन अगर हम कहें तो वो हो जाएगा टी बी एस, ठीक है, boiling point ऑफ सॉल्यूशन और boiling point of pure water, यहाँ पे पी लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे boiling point of pure water, ये हमारा प्योर वाटर है इसका boiling point, और ये हमारा सॉल्यूशन है उसका boiling point. अब अगर हम बात करें boiling point elevation की, तो boiling point elevation क्या होता है, प्योर वाटर और जो हमारा सॉल्यूशन होता है इनके boiling point का डिफरेंस क्या होता है, हमारा boiling point elevation होता है। boiling point को डेल्टा टी बी से हम डिनोट कर दें, change in boiling point, boiling point elevation क्या हो जाएगा हमारा, T B S minus T B P. हमें पता है boiling point यहाँ पे किसका ज़्यादा है, सॉल्यूशन का ज़्यादा है, तो हम ज़्यादा में से हमेशा कम को माइनस करते हैं तो क्या हो जाएगा हमारा टी बी एस यानी कि boiling point of solution minus T B P यानी कि boiling point of pure water. यही हमारा क्या है, boiling point elevation होता है। Boiling point elevation as the vapour pressure of most aqueous solution is less than that of water at any given temperature, the boiling point of a solution is higher than that of pure water at a given pressure. The difference between the boiling point of solution and that of pure water at a given pressure is known as the boiling point rise या फिर boiling point solution. इसी को हम boiling point rise या boiling point elevation दोनों ही कहते हैं। यानी कि जो डिफरेंस होता है हमारे सेम प्रेशर पे एक temp, uh, boiling point of pure water और boiling point ऑफ सॉल्यूशन के बीच का, उसी को हम क्या कहते हैं, boiling point elevation कहते हैं। नाउ अब हम बात करते हैं कि boiling point और elevation जो होता है वो कैसे ऑब्टेन किया जाता है।
तो ये ऑब्टेन किया जाता है ड्यूरिंग रूल से, और ड्यूरिंग रूल्स हमें क्या कहता है, ड्यूरिंग रूल कहता है कि जैसे जैसे हम सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करते हैं, जैसे जैसे हम सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करते हैं, हमारा जो boiling point होता है वो भी क्या हो जाता है, इंक्रीज़ हो जाता है। So the boiling point elevation can be obtain from an empirical rule known as Dühring rule. Okay, ये हमें क्या बोलता है, it state that the boiling point of a given solution, कोई भी हमारे पास सॉल्यूशन दिया गया है उसका जो boiling point होगा वो क्या होगा, लीनियर फंक्शन होगा boiling point of a pure water के एट द सेम प्रेशर पे। एंड सेकंड क्या है, जब हम प्लॉट करते हैं diagram boiling point of pure water versus boiling point of solution के, तो हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन आती है। When the boiling point of a solution is plotted against the boiling point of water we get a straight line. ये हमारे पास एक ग्राफ है, यहाँ पे हम क्या करते हैं, एन ए ओ एच हमने सॉल्यूशन लिया, ठीक है, इसकी कंसंट्रेशन को हम धीरे धीरे करके इंक्रीज करेंगे। यहाँ पे हम boiling point, boiling point of solution ले लेते हैं और यहाँ पे हम boiling point of pure water ले लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे प्योर वाटर है हमारे पास, इसका boiling point लेंगे। तो होगा क्या, धीरे धीरे करके इसका जो, मान लीजिए यहाँ पे ज़ीरो डिग्री है, यहाँ पे ज़ीरो परसेंट कंसनट्रेशन है, यहाँ पे प्योर वाटर है, तो ये हमारे पास इसका boiling point हो गया। अब जैसे जैसे हम इसकी कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करते हैं boiling point क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। अगर हम ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे कंसंट्रेशन इंक्रीज़ कर रहे हैं तो इसका boiling point इंक्रीज़ हो गया। फिर हमने क्या किया, इसका हमने फोर्टी परसेंट इंक्रीज़ किया तो इसकी कंसंट्रेशन और ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई। फिर हमने क्या किया, इसका सिक्सटी परसेंट इंक्रीज़ किया तो इसकी कंसंट्रेशन सिक्सटी परसेंट इंक्रीज़ करने पे boiling point इसका और ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया। यानी कि जैसे जैसे हम इसकी कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करते हैं, जैसे जैसे हम सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करते हैं, हमारा जो boiling point है वो भी क्या हो जा रहा है, इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन को इंक्रीज़ करने पे boiling point इंक्रीज़ हो जाता है। यही हमें क्या बताता है, ड्यूरिंग रूल बताता है। इसी से हमें boiling point elevation के बारे में पता चलता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा boiling point elevation क्या होता है, boiling point क्या होता है और ड्यूरिंग रूल्स हमें क्या बताते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you.